किसान साथियों नमस्कार आप सबका हार्दिक स्वागत हैं अमेजिंग किसान के यूट्यूब चैनल में आज मैं बहुत दिनों बाद वीडियो बना रहा हूँ आज है दो जो ये मेरा तीन एकड का बाग है इसमें लगबग 1200 पोदे हैं 1226 पर ताइवान पिंक है जो मैंने पहले भी एक वीडियो में बताया था तब इसकी कटिंग की थी आज कल सब भाई अपनी सर्दियों के अमरूद की तयारी कर रहे हैं और कटिंग के बाद क्या तयारिया करनी हैं उन में से कुछ जो इस समय चाहिए इस महीने चाहिए वो मैं आज आपको बताऊंगा ध्यान से देखिए और हाँ अगर आपने वीडियो ध्यान से नहीं देखी तो आपके सवालों के उत्तर नहीं मिल पाएगे ध्यान से देखिए अब मैं सुरू करता हूँ वीडियो इसकी कटिंग मैंने पांच जून को सुरू की थी पांच छे साथ आठ नो नो तारीक तक हमने इसकी कटिंग हमारे पास पुल पोदे हैं लगभग 1200 अब आप देखिए मैंने बताया था कि कटिंग करने के बाद जब आ देखिए और अगले 25 दिन में आपके इसमें फूल खिल जाएगे यानि यह प्रोसेस आपका 25 जून तक पूरा हो जाएगा अब इसमें क्या कारिया करने ध्यान से देखिए मैंने इस खेत की जुताई कराई जुताई कराने के बाद में जब हमने कटिंग की थी कटिंग के इसमें पानी लगवाया था और मैंने दिवाई दो पानी करीब दस दिन के अंतरहाल पर पानी दिलाने के बाद ये हालत हो गई इनकी आप देखिए कि मैंने बताया था कि इसमें तीसरे पत्ते पर फूल आते हैं देखें पहला जोड़ा दूसरा जोड़ा तीसरे पर ये जो ह किल्वा कहीं भी हर्याली नहींकged और जितने पितर पतंगे सबसे पहले हमने क्या किया इसके दोनों और ये गड़्ड हमारा कि इसलिक में हम क्या डालेंगे मैं वह बताता हूं और तेक पोदह में कम से कम 30 किलो गोबर की खाद जो हमने तयार की थी वो डाले गए ये 30 किलो गोबर की खाद 15 किलो इस तरफ और 15 किलो इस तरफ दोनों तरफ मैंने खड़े लगवाए उसके नीचे हम डालेंगे 2 किलो बोन मील परती पोधा मैं बता रहा हूँ और 300 गराम DAP, 100 गराम यूरिया और 300 गराम MOP, यानि 60% वाड़ा जो पोटासाता है हम डालेंगे लगवग 50 गराम इसमें परती पोधा सागारी का और हम डालेंगे इसमें लगवग 4 किलो पूरे इस तीन एकड़ में हुमिक एसिड जो इफको का है मैं इफको का हुमिक एसिड और सागारी का प्रियोग करना हूँ बोन मील में हुमिक एसिड, सागारी का DAP, MOP और यूरिया को मिला लेंगे और मिला कर ये मिसरन तयार हो जाएगा इस मिसरन को बराबर बराबर जो ये एक पोधे का मिसरन विया लगबग पोने तीन किलो आदा इस घड़े में डालेंगे पहले आदा इस घड़े में डालेंगे और उसके उपर हम डालेंगे गोबर की खाद और फिर खड़े को बंद कर देगे बंद करने के बाद हम इसमें पानी चलाएगे और दो पानी चलाएंगे अब हम इसमें इसके बाद जुताई नहीं करेंगे जब तक के फल हमारा सेट नहीं हो जाएगा तब तक इसमें घास भी होगा हम जुताई नहीं करेंगे यह हुई पहली बात अब आप देखिए कि मैं आपसे एक सवाल करता हूँ कि मेरे यह पोदे हैं देखिए इस तरब भी देख लीजिए कितने बड़े बड़े पोदे हैं आपको क्या लगता है कि परती पोदे पर कितना फल आएगा मेरा भी कुछ अनुमान है और मैं इसमें यह अनुमान लगा कर चल रहा हूँ कि मुझे इस में इस बारा सो पोदो से जो तीन एक कड में हैं कम से कम पांच लाग से ज़्यादा की मेरी सेल होगी इसमें अमरोग किस प्रकार होगी मैं अगली वीडियो में बताऊंगा किसान सादियो इस समय हम माइक्रो न्यूटरेंट नहीं डाल रहे हैं चुकि जो थोड़ा माइक्रो न्यूटरेंट हुमीक एसीड और सागारिका में होता है वही काम करेगा और जब हम इसमें दो पानी दे लेंगे तो फिर हम इसमें ट्राइकोडर्मा, कम से कम 15 दिन बाद ट्राइकोडर्मा, सुडो मुनास और बैसिलस सब्टिलिस इन तीनों की ड्रिंचिंग करेंगे तो जो हमारे खाद पर है वो कारिय करेगा, और उसी टाइम हम थोड़ा माइक्रो न्यूट्रेंट भी देंगे उसकी साथ, उसकी ड्रिंचिंग करेंगे, बाकी थोड़ा-थोड़ा माइक्रो न्यूट्रेंट हम इसमें इस्प्रे में भी करते रहेंगे सबसे बड़ी समस्या जो आती है जब बरसात आएगी और छोटे-छोटे अमरूद होंगे तो फल मक्षी की समस्या आएगी किसान साथियो पिछले वर्स मैंने ये दयाल से जो इफको के ओनलाइन बजा रहे हैं वहां से ट्रैप मंगाये थे ये लगबग 80-90 रुपए का एक ट्रैप पढ़ता है वहां से खरीदने पर लेकिन इसके रिजल्ट मुझे बहुत अच्छे मिले हैं तो इसी का परियोग मैं करूँगा जब मेरे फल सेट होंगे ये तो हुई मेरी खाद की बात और पानी की बात अब इसमें क्या करना है कि अभी इसमें तुरंत कुछ एक तो मकडी आएगी इसमें जो इस तरह का पत्तों को कर देगी ये मकडी आएगी और इसमें एक सुन्डी भी आएगी जो केटरपिलर हम बोलते हैं और वो ये जो लोंग निकलेगी, जैसे ही लोंग बड़ी होगी, इसके अंदर से निकल कर इसको नुक्सान करेगी, उसके लिए हम क्या करेगे, ये अभी 20-25 दिन में सब काम होगे, तो मैं कल इसमें एक इस्प्रे कराऊंगा, और वो इस्प्रे होगा, आयरुका, जो इफको की आती है, ये लेमडा साइलोहेथरीन प्लस थायोमित होक्साम का मिश्रण होता है, इसे हम डालते हैं, लगभग 0.3 ml पर लिटर, यानि के 10 लिटर में 3 ml हम डालते हैं, इसको, इसके साथ हम मिलाएंगे NpK 1261, पांच ग्राम परती लिटर, जो हम ये 5 ग्राम परती लिटर मिलाए इसके साथ हम मिलाएंगे Boron, Boron हमारा माइक्रो न्यूटरेंट है, सब को पता है, इसकी मातरा होगी 1 ग्राम परती लिटर, और इसके साथ मिलाएंगे चिलेटीड जिंक, जो जिंक मिलाएंगे, वो होगा 2 ग्राम परती लिटर, किसान साथियों, इसके 10 दिन बाद, जब य एक बार करिए, 10 दिन बाद, आपको फिर NPK 1261, 10, 5 ग्राम परती लिटर, Boron 1 ग्राम, और जिंक 2 ग्राम परती लिटर, और ये सिलिकोन इस्टिकर, ये सिलिकोन इस्टिकर है, जो हमें डालना है, इसको मिलाकर 10 दिन बाद, फिर स्प्रे करिए, और आप देखेंगे, कि आप का बाग पूरा ही फूलों से खिल जाएगा, किसान साथियो, ये जो वीडियो है, इसका जो भी नंबर होगा, इसी के सिरीज में मैं अगली वीडियो बताँगा, जो भाई जैविक करते हैं, वो जैविक के हिसाब से अपना नीम का ऐल डालिये, या जो भी खाद आप बनात हैं, पत्तों से बनाते हैं, किसी भी चीज से बनाते हैं, आप उसे डालिये, मुझे कोई आपती नहीं, मेरा मानना ये है, अगर आपको बंपर फसल लेनी है, अच्छी फसल लेनी है, तो हमें न्यूट्रेंट किसी भी फॉर्म में डालो, चुकि जब वो घुलते हैं, पान रही बात ये के जो DAP और आपका कोटास होता है ये पूरी मातरा में जितना आप डालते हैं जमीन में नहीं घुल पाता है इसको घोलने के लिए ताकि ये पूरा पोधो को मिले हम परती एकड़ एक लीटर NPK कंसोर्शिया वो पानी में देंगे और लगभग तीन पानी पर देंगे यानि मैं तीन लीटर परती एकड़ इसको दे चुका होगा उससे जितना भी एगुलनसील जो आपका खाद पड़ा हुआ होगा पोटेशियम होगा या पॉटास होगा वो सब आपके पोधों को मिल जाएगा किसान साथियो ये हैं मेरा एक प्रियास और मैं इसकी पूरी जितनी भी गणना हैं सब आपको बताऊंगा के कैसे कैसे बाग डवलप होगा जब तुड़ाई होगी तब भी बताऊ और कितना निकला ये भी बताऊंगा लेकिन इस पर अपने विचार कमेंट में अवश्य बताया है हाँ जो मैंने बताया है अभी वही कारिये करने हैं उसके अलावा जो भी आप करते हैं वो अपनी सुवीदान्वार सभी करते हैं मैंने ये किया है और इसमें से अच्छी फसल मेरा टार्गेट है कि कम से कम हमें एक लाक परती एक कड़की बचत इस बाग से होनी चाहिए देखते हैं कितनी होगी इसी के साथ मैं विदा लेता हूँ धन्यवाद, नमस्कार, जैहिंद, जैभारत, बंदेवाद